नमस्कार, आपके साथ मैं हूं मुस्कान नागदा। आप देख रहे हैं आर्ट इंडिया न्यूज। सुनते हैं आज की ताजा खबरें।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की कुर्सी पर है बीजेपी के मंत्रियों की नजर। सीएम शिवराज के सामने ही मुख्यमंत्री बनने पर सिंधिया के समर्थक ठोक रहे हैं दावा। सिंधिया के मंत्रियों के मन में सीएम बनने की इच्छा। दरअसल शिवराज सिंह चौहान अपनी कुर्सी को लेकर चिंता में हैं कि इस चुनाव में शिवराज मुख्यमंत्री पद पर रहेंगे या नहीं, अब कोई और संभालेगा गद्दी। अब लगभग एक साल बचा है विधानसभा चुनाव के लिए और अभी तक कौन बनेगा सीएम इसका नहीं हुआ है फैसला। इन दिनों MADHYAPRADESH बीजेपी में सीएम पद के दावेदारों की संख्या आधा दर्जन से ज्यादा बताई जा रही है और कई नेता खुलकर नहीं कह पा रहे हैं, पर सीएम बनने की इच्छा जरूर जता रहे हैं। उनमें से एक नाम तुलसीराम सिलावट का भी सामने आया है। वही तुलसीराम सिलावट जिनके राज में किसान हो रहे हैं परेशान, जो किसानों के हित के लिए सुख सुविधाओं की बातें तो करते हैं पर किसानों को वो सुविधाएं उपलब्ध नहीं करवा पाते, जिनके विकास के वादे कागजों में ही सिमट कर रह गए हैं, जिस वजह से हाल ही में एक किसान की नाला पार करते हुए मौत भी हो गई, तब भी तुलसीराम सिलावट द्वारा कोई कड़े कदम नहीं उठाए गए और आज वही सीएम की कुर्सी के ख्वाब देख रहे हैं। तुलसीराम सिलावट हाल ही में इंदौर की सांवेर विधानसभा सीट से विधायक हैं और उनकी अपने क्षेत्र में अच्छी पकड़ है, इसलिए लगातार चुनाव जीत रहे हैं। लेकिन बीजेपी में आने के बाद तुलसीराम सिलावट की जुबान कई बार फिसली है। दो हज़ार बाईस में सांवेर में आयोजित नर्मदा पेयजल योजना के कार्यक्रम के बाद जब वे मीडिया से बातचीत कर रहे थे, तब बातों ही बातों में तुलसी सिलावट ने ज्योतिरादित्य सिंधिया को प्रदेश का मुख्यमंत्री बता दिया। दरअसल सिंधिया सांवेर आए थे और सिलावट उनका धन्यवाद कर रहे थे। धन्यवाद करते करते सिंधिया को प्रदेश का मुख्यमंत्री बता दिया, लेकिन अब सिलावट खुद को मुख्यमंत्री के पद पर देखने की इच्छा भी रखते हैं। इसको लेकर MADHYAPRADESH की राजनीति में हलचल मची हुई है और प्रदेश में विधानसभा चुनाव तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। पीएम मोदी के लगातार कार्यक्रम भी तय किए जा रहे हैं, लेकिन MADHYAPRADESH से सत्ता उसे ही मिलेगी जो मालवा को जीत लेगा।